नमस्कार दोस्तों, मैं आशीष, आप देख रहे हैं the pamphlet. आपने एक कहावत तो सुनी होगी, जिसकी चलती उसकी क्या गलती। अब ऐसा ही एक आप उदाहरण देख भी लीजिए। अभी उस बात को बहुत दिन नहीं हुए हैं जब भारत के CJI मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने अदालत में सीलबंद लिफाफे पर ज्ञान देकर एक नई बहस को जन्म दे दिया था। CJI ने कहा था कि सीलबंद लिफाफे में दस्तावेजों को जमा करने की परंपरा को खत्म कर देना चाहिए। उन्होंने कहा था कि अदालत में गोपनीयता नहीं हो सकती और अदालत को पारदर्शी होना चाहिए, यानी फुल ट्रांसपेरेंट। लेकिन आज दिल्ली में प्रदर्शन कर रहे पहलवानों के मामले में अदालत ने CJI की ही अवहेलना कर दी है, यानी CJI बनाम CJI. कुछ ऑड डे और इवन डे की तर्ज पर शायद ऐसा हो रहा होगा कि एक दिन सीलबंद लिफाफे में डेमोक्रेसी बच जाती है और दूसरे दिन खतरे में आ जाती है। CJI चंद्रचूड़ ने WFI के अध्यक्ष बृजभूषण शरण के खिलाफ धरने पर बैठे पहलवानों के वकील को सीलबंद लिफाफे में यौन शोषण के आरोपों को सबमिट करने की इजाजत दे दी है। बेंच ने कहा कि इसे सीलबंद कवर में दिया जाए क्योंकि सार्वजनिक डोमेन में इसे रखना ठीक नहीं होगा। अब CJI के पहले बयान की तुलना CJI के दूसरे बयान से करके देखिए। सीलबंद लिफाफे की परंपरा को तोड़ने की बात supreme court में CJI ने तब कही थी जब ये bench one rank one pension योजना के बकाये से संबंधित एक मामले की सुनवाई कर रही थी, और आज जब मामला पहलवानों का आया है तब अदालत अपने ही महीने भर पहले के बयान को भूल गई है। उस दिन बेंच ने यह कहते हुए इसे अस्वीकार कर दिया था कि सर्वोच्च न्यायालय में सील बंद कवर प्रथा को समाप्त करने की आवश्यकता है और ये निष्पक्ष न्याय की प्रक्रिया के मूल के विपरीत है। ऐसा पहले भी कई बार हुआ है जब CJI चंद्रचूड़ ने कई अहम फैसलों पर सरकार से सील बंद कवर लेने से इनकार कर दिया और चैनल्स पर पारदर्शिता को लेकर के जमकर ज्ञान भी दिया।
To meet the criticism that we lack transparency and a genuine belief that opening up our processes will foster greater confidence in our citizens about the work which we do.
लेकिन अचानक से अब विरोधी दलों द्वारा उठाए गए पहलवानों की इस मुद्दे पर चंद्रचूड़ बार बार सीलबंद कवर की इजाजत दे रहे हैं। हो सकता है सीलबंद लिफाफे भी जेंडर फ्लूइडिटी से प्रभावित होकर के ये महसूस करने लगे हों कि एक दिन सीलबंद लिफाफे ट्रांसपेरेंट महसूस करेंगे और दूसरे दिन नहीं करेंगे। ऐसे ही एक बयान में एक समय CJI चंद्रचूड़ ने प्रेस फ्रीडम पर भी ज्ञान दिया था। उन्होंने कहा था कि एक स्वस्थ लोकतंत्र को ये सुनिश्चित करना चाहिए कि अच्छी पत्रकारिता का माहौल तैयार हो, एक ऐसा स्तंभ बनाया जाए जो बड़े-बड़े संस्थाओं से भी बिना किसी झिझक के सवाल कर सके। उन्होंने कहा था कि अगर भारत को लोकतांत्रिक देश बनाए रखना है तो प्रेस का आज़ाद होना बेहद ज़रूरी है। ये तब हास्यास्पद हो गया जब CJI ने इसके विरोध में विरोधाभासी बयान दे दिया था। जब बात आई कानूनी पत्रकारिता की तो CJI साहब के स्वर बदलने लगे। उन्होंने कहा कि कैसे गत वर्षों में पिछले कुछ समय में कानूनी पत्रकारिता के प्रति लोगों का रुझान बढ़ा है, लेकिन फिर भी ये ध्यान दिया जाना चाहिए कि इस क्षेत्र से, कोर्ट से, अदालत से और न्यायाधीशों के भाषणों को चयनात्मक तरीकों से नहीं पेश किया जाना चाहिए। यानी जब हमारी बात आए तो उसे जरा सा सोच समझ करके ही आगे रखा जाए।
कोई सेंस है इस बात का? प्रेस फ्रीडम, ट्रांसपेरेंसी, खुद से सवाल पूछिए और CJI से भी पूछिए ताकि मानहानि ना हो। इस तरह से पूछिए कि गरिमा बनी रहे उनकी भी और आपके सवालों की भी। देखते रहे the pamphlet. धन्यवाद।